यूट्यूबर मनीश कश्यपर तमिलनाडू की पुलीस ने लगाया NSA, जिसके बारे में सुनकर बड़े-बड़े माफिया भी काप जाते हैं NSA एक ऐसा कानू, जब कोई अपराधी या आतंगवादी देश की सुरक्षा के लिए खत्रा होता है, देश के सद्वाव के लिए खत्रा होता है, तो उसके उपर NSA लगाया जाता है अब यही NSE मनिश कश्चप पर लगाया गया है आखिर NSE क्यों लगाया गया है NSE क्या होता है आगे आपको बताएंगी लेकिन पहले सुनिये मनिश कश्चप पर EOU में एक और केस दर्च किया गया है मनिश कश्चप अपने इस पुराने वीडियो में बापू के लिए अपशब्द कह रहे है अब यही वीडियो मनिश कश्चप के गले की फास बनने जा रहा है इस वीडियो के अधार पर EOU में चौथा केस मनिश कश्चप के उपर दर्च किया गया है NSA या रासु का एक ऐसा कानून है जिसके तहट किसी खास खत्रे के चलते व्यक्ति को हिरासत में लिया जा सकता है अस्थानिय प्रशासन को किसी शक्स से देश की सुरक्षा और सध्वाव का संकट अगर महसूस होता है तो ऐसा होने से पहले ही उस शक्स को पकड़ सकता है ये खानून प्रशासन को किसी व्यक्ति को महिनों तक हिरासत में रखने का अधिकार देता है इस कानून को 1980 में देश की सुरक्षा के लिए सरकार को जादा शक्तियां देने के लिए जोड़ा गया था कुल मिलाकर ये कानून सरकार को किसी भी संदिक व्यक्ति की गरबतारी की शक्ति देता है सरकार को अगर लगता है कि कोई शक्स देश की सुरक्षा सुनिशित करने से उसे रोक रहा है तो भी उस सक्ष को गिरबतार किया जा सकता है। इस कानून का इस्तेमाल जीलाधिकारी, पुलिसायुक्त और राज सरकार अपने सिमित डायरे में कर सकते हैं। अगर सरकार को लगे कि कोई व्यक्ति बिना किसी मतलब के देश में रह रहा है और उसे गरबतार किये जाने की जरुवत है तो सरकार उसे भी गरबतार करवा सकती है। आज तो हम लोग सफल नहीं हो पा है बड़ कल जरूर मिलेंगे और जहां भी मेले अपना वाप पर जो है हम लोग गांधी के मौत पर हम लोग जास्त मनाते हैं। मनिश कशप ने अब सुप्रिम कोट का दरवाजा खट कटाया है जहां उन्होंने याचिका दायर की है कि अलग-अलग राजियों में दज किया गए मुकदमों को एक कलब में किया जाए। मनिश कशप अब अलग-अलग राजियों में दज मुकदमों से परिशान है वो इससे राहत के लिए सुप्रिम कोट पहुंचा है। याचिका फाइल की गई है जिसमें मनिश कशप की जमानत और साथ में बिहार राजियों में जो उन पर केस राय दर्ज हुए तामिल नाडू में दर्ज हुए और भी पता नहीं कहां कहां दर्ज हुए उनके खिलाब केस तो उन सब केसों को क्लब किया जाए एंटरिम बेल जाए और जस्टिस हो क्योंकि मनिश राज-शाषन-प्रशाषन की तरफ से अन्याय हुआ और मनिश कशप ने पूरवांचल के लोगों की बिहार के लोगों की बिहार के मज़़़ों की आवाज को उठाने का काम किया जो उनके साथ तामिल नाडूम हुए और केवल उन्हो मानिश सर्वोच नहीं कि दो राज्यों का भी माबला हो गया है एक काजा फेक्शन एक बात पर एक स्टेट्मेंट पर एक सोशल मीडिया करशप की तरफ से याचिका फाइल की गई है मनिश कशप की मुश्किलें और बढ़ गई हैं तमिलनाडू पुलिस ने मनिश पर एनसे के तहथ कारवाई की है इससे पहले बिहार में मनिश पर केस दर्च किया गया था मनिश को फेक वीडियो पोश्ट करने के मामले में गरपतार किया गया था आरोप है कि तमिलनाडू में बिहार के परवासी मजदूरों पर कथित हमले के फरजी वीडियो शेयर किये थे बीते दिनों बिहार से तमिलनाडू तक बवाल मच गया था दरसर दमिल्नाडू में बिहार के मजदूरों पर हमला किये जाने का वीडियो सामने आया था ये मामला सुर्कियों में आने के बाद नितीश कुमार की सरकार ने जाच करवाई जिसमें पता चला कि मजदूरों पर कोई हमला नहीं हुआ इस मामले के बीच मनीश कश्यप नाम के शक्ष की चर्चा काफी हुई छे माज को यूट्यूबर मनीश सहित चार लोगों के खिलाब केस दज़ हुआ था